जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि अग्निपथ योजना के खिलाफ विरोध में नौ ट्रेनों को आग लगा दी गई और अन्य संपत्ति को भी नुकसान पहुंचाया गया। सरकार कहती है कि हम युवा को चार साल में ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपए देंगे और महीने की पच्चीस हजार सैलरी अलग से दी जाएगी। आखिर इस अग्निपथ योजना में ऐसा क्या है जिससे युवा को इतने पैसे दिए जा रहे हैं? अगर आप इस योजना की सारी जानकारी को जानना चाहते हो तो इस वीडियो में बने रहो। बहुत से युवाओं का सपना होता है कि वह देश के लिए अपना योगदान दें और देश के लिए कुछ कर गुजरे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने अग्निपथ योजना निकाली है। इस योजना के अंतर्गत बहुत से कम उम्र के युवाओं का सपना पूरा हो सकेगा। ये पहली ऐसी योजना है जिसमें काम करने पर पैसे भी मिलेंगे। जिन युवाओं का अग्निपथ स्कीम के तहत सिलेक्शन होगा उन्हें अग्निवीर के नाम से जाना जाएगा। अब जानेंगे इसमें कौन कौन आवेदन कर सकते हैं। इस स्कीम के तहत सभी भारतीय अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि इसमें पुरुषों और महिलाओं की भर्ती की जाएगी। आपको बता दें कि अग्निपथ योजना के तहत इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में सैनिकों की चार साल के लिए भर्ती की जाएंगी। चार साल के बाद पचहत्तर फीसदी सैनिकों को घर भेज दिया जाएगा। शेष पच्चीस फीसदी agniveero को स्थायी रूप से जवान नियुक्त कर दिए जाएंगे। इसमें आयु सीमा की बात करें तो इसमें वही उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं जिनकी आयु साढ़े सत्रह साल से ज्यादा और इक्कीस साल से कम हो। इस योजना के तहत चार साल के सर्विस के दौरान करीब छह महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी। इसमें अप्लाई करने वालों को पूरी तरह से फिजिकली फिट होना चाहिए। इसमें आपको साल में तीस दिन की छुट्टी मिलेगी और मेडिकल लीव अलग से दिया जाएगा। हालांकि यह मेडिकल चेकअप पर निर्भर करेगा। जिनको चार साल बाद घर भेजा जाएगा उनको अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, जो कि भविष्य में आगे जॉब लेने के लिए काम आएगा। इसमें आपको अड़तालीस लाख का इंश्योरेंस कवर भी दिया जाएगा, जो कि नॉन कंट्रीब्यूटरी रहेगा, यानी आपको इंश्योरेंस के लिए किस्त नहीं देनी पड़ेगी। चार साल की सर्विस के दौरान अगर किसी अग्निवीर की मृत्यु हो जाती है तो बीमा कवर मिलेगा, जिसके तहत उसके परिवार को करीब एक करोड़ की आर्थिक सहायता दी जाएगी। ड्यूटी के दौरान विकलांग होने पर एक्स ग्रेशिया चौवालीस लाख रुपए मिलेंगे। साथ ही जितनी नौकरी बची है उसकी पूरी सैलरी मिलेगी और सेवा निधि पैकेज भी मिलेगा। ड्यूटी में रहते शहीद होने पर एकमुश्त सरकार की तरफ से चौवालीस लाख दिए जाएंगे और सेवा निधि पैकेज अलग रहेगा। इसके अलावा जितनी नौकरी बची है उसकी पूरी सैलरी मिलेगी। अग्निपथ योजना के माध्यम से भारतीय सेना, भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना के लिए लगभग छियालीस हजार सैनिकों की भर्ती की जानी है। इसमें सैलरी की बात करें तो अग्निपथ स्कीम के तहत जिसका चयन होगा उन्हें हर साल बढ़कर सैलरी मिलेगी। पहले साल प्रतिमाह तीस हजार रुपए दिए जाएंगे। इसमें से आपके हाथ में इक्कीस हजार आएंगे, बाकी के नौ हजार आपके नाम से सरकारी फंड में जमा होंगे। उसी फंड में सरकार भी आपको नौ हजार देगी।
इसी तरह दूसरे साल आपको तैंतीस हजार रुपये महीना मिलेगा। इसमें से आपके हाथ में तेईस हजार एक सौ रुपये आएंगे, बाकी के नौ हजार नौ सौ रुपये आपके नाम से सरकारी फंड में जमा होंगे। उसी फंड में सरकार भी आपको नौ हजार नौ सौ रुपये देगी। फिर तीसरे साल आपको छत्तीस हजार पाँच सौ रुपये महीना मिलेगा। इसमें से आपके हाथ में पच्चीस हजार पाँच सौ अस्सी रुपये आएंगे, बाकी के दस हजार नौ सौ पचास रुपये आपके नाम से सरकारी फंड में जमा होंगे। उसी फंड में सरकार भी आपको दस हजार नौ सौ पचास रुपये देगी। फिर चौथे साल आपको चालीस हजार रुपये महीना मिलेगा। आपके हाथ में अट्ठाईस हजार आएंगे, बाकी के बारह हजार रुपये आपके नाम से सरकारी फंड में जमा होंगे। उसी फंड में सरकार भी आपको बारह हजार रुपये देगी। आपको सारा पैसा जो सरकारी फंड में जमा होगा वह चार साल में कुल पाँच लाख बन जाएंगे और दूसरी तरफ सरकारी पैसे भी पाँच लाख बन जाएंगे। इन पैसों पर आपको चक्रवृद्धि ब्याज भी दिया जाएगा, जो कुल ग्यारह लाख इकहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे। ये सारा पैसा सैनिकों को घर भेजते समय दिया जाएगा। इसी तरह की जानकारी से भरी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।